हेलो दोस्तों, Mkn Academy के Youtube Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ देने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों जो उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड है उसने जो विज्ञापन जारी किया था दोस्तों अवर अभियंता प्रशिक्षु का, उसकी दोस्तों जो फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है उसे आगे बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ऑनलाइन आवेदन की पुनरीक्षित तिथियां, यानी कि इन तिथियों को आगे बढ़ा दिया गया है। और दोस्तों ये जो है ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो कल जारी किया गया था, जिसे आप यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों ये जो पूरा नोटिफिकेशन मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो रिक्वायरमेंट है वो सभी कैटेगरी में जारी किया गया था। और दोस्तों ये जो रिक्वायरमेंट है वो UPRVUNL में, यानी कि यूपी यूपी जो राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड है उसमें जारी किया गया था। और दोस्तों ये जो रिक्वायरमेंट है वो काफ़ी समय पहले आ चुका था, लेकिन इसकी जो ऑनलाइन जो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि है उसे आगे बढ़ा दिया गया है, यानी कि इसे आगे बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो पद है वो है अवर अभियंता प्रशिक्षु विद्युत एवं यांत्रिक। तो दोस्तों इसकी जो नई तिथि जारी की गई है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, और जो पूर्व की जो तिथि है वो यहाँ पे दी गई है, जिसमें दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो तिथि थी वो दस चार दो हज़ार इक्कीस थी। वहीं जो अभी की जो नई डेट जारी की गई है दोस्तों वो तीन छः दो हज़ार इक्कीस कर दी गई है। इसके अलावा दोस्तों जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम जो तिथि है वो पाँच पाँच दो हज़ार इक्कीस रखी गई थी। वहीं दोस्तों अब जो इसे दो सात दो हज़ार इक्कीस तक कर दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों जो आवेदन शुल्क वो जमा कराने की जो तिथि थी वो सात पाँच दो हज़ार इक्कीस रखी गई थी, जिसे अब दोस्तों चार सात दो हज़ार इक्कीस कर दिया गया है। तो दोस्तों ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो UPRVUNL ने कल जारी किया था। और दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको ये जो है सारी जो नई तिथियां वो बताने की कोशिश की है, जिसका दोस्तों आप जो ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे देख सकते हो कि जो UPRVUNL है उसने जो है रिक्तियां जो जारी की थी, यानी कि जी जो नया रिक्वायरमेंट जारी किया था वो इन पदों पे जारी किया गया था, जिसमें दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो सारे के सारे जो पद इसमें दिए हुए हैं। और दोस्तों ये सारे के सारे जो पद है वो डिप्लोमा लेवल के पद है, यानी कि दोस्तों जिस अभ्यर्थी ने डिप्लोमा कर रखा है वो ही इसमें जो है फॉर्म अप्लाई कर सकता है। तो दोस्तों उसके लिए काफ़ी सुनहरा मौका है कि इसकी जो फॉर्म भरने की जो तिथि है उसे आगे बढ़ा दिया गया है। तो दोस्तों आप जल्दी से इसका जो फॉर्म है वो अप्लाई कर दें, क्योंकि दोस्तों ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, यानी कि काफ़ी अच्छा ये जो है नया रिक्वायरमेंट आया है। इसमें दोस्तों आपको जो है काफ़ी अच्छा मौका मिला है, तो आप जल्दी से इसका जो फॉर्म है वो अप्लाई कर दें। तो उम्मीद है दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करें और बेल Icon को दबाएं।